नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चेरपरीची दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी के लिए एक बेहधी महत्वपून जानकारी को ले करके जिहां लहसुन के फायदों और नुकसान के बारे में आज हम सभी जानेंगे इस एपिसोड के माध्यम से आम तोर पर लहसुन कई खा इंटिवाइरल, इंटिफंगल और इंटियोक्सिडेंट गुन होते हैं इसके अलावा लहसुन विभिन्य प्रकार के विटामिन और पोशक तत्मों से भी भरपूर है इसमें विटामिन B1, B6 और C के साथ साथ मेगनीज, केल्शियम, तामबा, सेलेनियम और कई रोजाना थोड़ी मात्रा में लहसुन का सेवन आपके स्वास्थे को बेहतर तो बनाता ही है, परन्तु साथ ही में यह आपके शरीर को बिमारियों से संरक्षन भी प्रदान करता है, लहसुन का सबसे अधिक स्वास्थे लाव लेनी के लिए इसे कच्चा ही खाना चाहिए, पका हुआ लहसुन इसमें निहित और शद्य गुनों की एक महत्वपून राशी खो देता है, इसके अतिरिक्ट प्राक्रितिक एंटोबैटिक के रूप में लहसुन की शम्ता बढ़ाने के लिए आप इसका सेवन सुभा सुभा खाली पेट कर सकते हैं, आये जाना लेकिन इसके साथ साथ इसको खाने के बाद हूने वाली हानी को भी जानते हैं कि इसे हम अत्यधिक मातरा में सेवन करते हैं, तो हमें हानी क्या क्या होगी। लेसुन का भोग करने के बहुत सारे फायदे तो हैं परंतु साथ ही साथ इसमें स्वास्थे के लिए कुछ दूश प्रभाव भी नहीं थैं जिनका ग्यान इसका सही प्रकार से इस्तेमाल करने के लिए और उन दूश प्रभावों से बचने के लिए आवश्यक है लहसुन के साइड इफेक्ट्स को अच्छे प्रकार से जानने के लिए हम आपको बता रहे हैं। लहसुन कुछ HIV दवाओं का भी औरुद्ध कर सकता है। दवाओं के प्रभाओं में हस्ते शेप कर सकता है। इसलिए लहसुन का सेवन करने से पहले एक बार डॉक्टर से परामर्श अवस्य करना चाहिए। हमने जो भी सावधानिया बताई इनका दैनिक सेहत बनाये रखने के लिए ध्यान रखना बेहत जरूरी है। इसलिए अपने स्वास्ते को सही रखने के लिए इन प्रिकोशन को अपना करके इसके बाद आप अगर लहसुन का सही तरीके से इस्तेमाल करते हैं तो यह आपके लिए बेहद फायदे मौंदा और लापकारी सावित होता है दोस्तों। तो यह थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए लहसुन के फायदों और लॉस से रिलेटेड फायदे हम बताते हैं इसके साथ साथ लॉस इसलिए बताते हैं क्योंकि हर सबजी या फल या जो भी अवशद है वो किसी रूप में फायदा करती है तो अत्यधिक मात्रा मे उसका सेवन आपको नुकसान भी करता है इसलिए हम बताते हैं ताकि आपको उससे रिलेटेड कोई बिमारी हो जिसको कि वो बढ़ावा देती है तो आप उससे बच सके उस बीमारी में उसका सेवन न करके उसका सप्लिमेंट यानि कि कोई और दवा ले सके आप कोई और जानकारी थी आप सभी के लिए अगले एपिसोड में हम आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्तो पूर्ण जानकारी को ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों